जाहिन मैं भी किशर्मा आपका स्वागत है एक नए वीडियो में दोस्तों ब्येसेब ट्रेडमैन 2024 का नॉटिकेशन जारी कर दिया गया है इसका नोटिस सोसल मीडिया पर लागा था बहुत तेजिस से वाइरल हो रहा है जो कि आप लोग सभी देख लिए होंगे तो इस रखे गए है मेल में कितने वेकनसी रखे गई है लिए कि में कि इंसीर में कितने रखे आई सभी जनकारी इस वीडियो में हम लोग जानने वाले लिस्ट वुल ओक करें वीडिए लिकंटन होने वाला है तो चलिए देडना करते हम लोग स्टार्ट करते हैं। budget 3 520 टीक कोई तिझन कर ल difCS टेजर मेंट का वेकैंश रहने वाला है घर्ट करेंगेन का जो कि टोटल ऊस्थ की बात करण सोट तो टेला पोस्थ रखेगा एकइसो चालिस पोस्ट टोटल पोस्ट एकीसो चालिस पोस्ट रखे गए इसी में से आपके मेल के अलग है फिमेँद वाइज अलग है तो आसे ओसे अप्लाई होना स्टर्ट हो जाएगा तो मैं बता दूँ कि फोर्म अपलाई अब लोग नोटिस में वहाँ पर फिलियर लिक दिन गयागा है कि धिस दिन के अंदर ये अंदर आप लोगों के फॉरम देखने को मिल सकते को जन्वरी के कि तब तक रहने वाला तो जैसे कर आजोएथ होता है एक और वीडियो लेकर आपके सामने आजाओंगा ठीक है फिर भी मैं आप लोगों को बता दू कि 30 days आप लोगो पूरे एक महीना ठीक है ना एक महा आप लोगो को मिलता है व्यंसे प्रेड मैंन के फर्म को भरने के लिए पुरे एक महा मिलता है तो आप लोग अच्छे से फर्म को फिल अप करेंगे हो 1 लोवि सी सब्सक्राणा है चैनल मातर सवर्पार रखे गए हैं के लिए मतर सब्सक्राणा कर ले लिए दिया दिकना तो अंलाइन किछेघा मिर दंट गोरिंग तब विदियो में परीडिद बने रहे विदियो को जड़ा सभी सिक्प ना करे मैं आप लोगों को नोटिस भी दिखाने वाला हूं कि नोटिस में क्या-क्या लिखा हुआ है ठीक है वहीं पर एज लिमिट की बात कर ले तो मिनिमम आपके चाहिए और मैक्सिमम 25 यह सोने चाहिए ठीक है ना 18-25 यह तक जेनरल वाले यू आर वाले फिलप कर सकते हैं यहां पर मैं यहां पर लिख दिया हूं आप लोग देख पा रहे हूंगा कि यू आर के लिए 18-25 साल तक और ओभी सी के लिए 3 साल का एज रिलेक्शन मिलता है तो 18 से 18 साल तक आप फॉरम को फिलप कर सकते हैं वहीं पर लोग के लिए प्रेट मैं प्रेट में आप लोग को पहले फिजिकल होता है उसके बाद ट्रेट टेस्ट उसके बाद डॉक्मेंट भेरिपिकेशन देन आप लोगों का रिटेन मेडिकल और फाइनली जॉइन ठीक है न तो आप लोग का जो प्रेत्मेंच का प्याश्टी रहने वाला है घ्ल हो कि तो आपके रहने वालब से थाजस्त की नॉर्मल और इताथ चैस्त है ना का नहीं मापा जाता है ठीक है वहीं पर फिजिकल रनिंग की बात कर ले तो मेल के लिए पांच किलो मीटर रखा गया 24 मिनट में और फिमेल के लिए 16 तो दोस्तों आप लोग देख पा रहे हूं कि दोंटीस में अपने मोबाइल में एंब आपने कर लिया और गला है यहाँ पे लृट्याइवले में और गया, कि हो चुक्रेमेंट एड्वारक sweat. for the year 2024 तो मैं आप लोग को पहले ही बता दे हूँ कि 2024 का ये वेकेंसी रहने वाला है जो कि आप लोग का ओनलाइन मूड में ये वेकेंसी रहने वाला है टोटल वेकेंसी की बात कर लें तो टोटल वेकेंसी की 140 पोस्ट रखे गए है male and female के लिए दोनों candidate के लिए form रखे गए male and female के लिए male के लिए वेकेंसी कितनी रखे गई है टोटल तो 1723 वेकेंसी रखे गई है male के लिए other और वही पे female के लिए 417 वेकेंसी रखे गई है तो मैं आप लोग को बता दू कि आप लोगों का जो pay level रहने वाला जो की 2700 से 79100 रुपे तक रहने वाला है वही पे other allowance लेकर आप लोगों के 35,000 पलस आप लोगों के रहने वाले तो यह आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा सुनेरा मोका है BSF trade man में ठीक है तो चलिए हम लोग next point देख लेते हैं ठीक है ना तो जैसे ही official website पे आजाता है मैं आप लोगों के लिए एक और वीडियो मिले कर चलाओंगा ठीक है तो आप लोग देख पार होगा कि third point के क्या लिखावा कि last date for acceptance of application will be 30 days यानि आप लोगों को मैं पहले ही बता दिया था तो यानि कि आप लोगों के यह form जो है 30 दिन के अंदर ही अंदर ही यानि 30 दिन के अंदर ही आप लोगों को देखने को मिल जाएगा जन्वरी में यह form आप लोगों को देखने को मिल जाएगा यह से ट्रेड मैन का ठीक है आप लोगों के जो form है उन लोगों का उन सभी वेकेंसी का जल्दी ही एक्जाम होने वाला है ठीक है रनिंग और रिटेन दोनों करते रहे हैं ठीक है न ये मैं आप लोगों को सिधा ओपीसल वेपसाइट पर लेकर चल रहा हूँ तो दोस्तों आप लोग देख पा रहा हूँ कि बिएसेट्रेनमेंट का ओफिसल वेपसाइट पर हम लोग आ चुके हैं जो कि आप लोगों का सेलरी 21,700 से 69,100 रुपे तक रहने वाला है नमरों पोस्ट की बात कर लें तो 2140 पोस्ट रखे गए हैं एपलाई लाज डेट के लि वहीं पर education qualification की बात कर लें तो आप लोग देख पा रहे होंगे कि टेंत पास होने चाहिए और पलस आपके पास ITI certificate होने चाहिए कुछ ऐसे ट्रेड हैं जहाँ पर ITI certificate मांगा गया कुछ ऐसे ट्रेड है जहाँ पर णौन आय टाय certificate मागा गया ठीक है ना तो आप लोग ITI की है तभी आप लोग फर्म को फिलब कर सकते अगर आप ITI नहीं की है तभी भी कुछ ऐसे ट्रेड है जहां पर आप लोग के ITI certificate नहीं लगने वाले हैं ठीक है वहें पर BSF फोर BSF की बात कर ले तो आप लोग के मैं बता दू कि 100 question आएंगे 100 marks के रहेंगे ठीक है और आप लोगों का duration 120 मिनट मिलने वाला है ठीक है ना तो आप लोग के जो 100 question रहेंगे 100 question solve करने के लिए आपको 120 मिनट मिलने वाले है ठीक है यहाँ पर आप लोग देख पा रहेंगे कि important documents के बारे में important documents के बारे में मैं आप लोग को बता दू कि copy of recent passport size color photo होने चाहिए ठीक है जो कि आपके scan होने चाहिए ठीक है recent photo होने चाहिए आप लोग के बहुत पुराने photo नहीं होने चाहिए ठीक है हुहाई पर scan signature होने चाहिए ठीक है एजूकेयसन चर्टिफिकेट होना चाहिए valid identity proof होना चाहिए domicile certificate होना चाहिए caste certificate होने चाहिए अगर आप लोग С.C.E.S.T. है तो caste certificate होने चाहिए C.E.S.T. का अगर O.B.C. है तो non creamy होना चाहिए ठीक है और EWS वाले है तो EWA certificate होने चाहिए ठीक है तो आप लोग ये पूरे document को अच्छे से देख लेंगे ठीक है ना आप लोग notice देख लिए होंगे तो मैं आशा करता हूँ कि सब्सक्राइब करते हैं अगर मेरे टेलीग्राम से नहीं जूड़े हैं तो मेरे टेलीग्राम गूरूप से जूड़े कि कि वहां पर माते में से आप लोग के कोस्टन करवाए जाते हैं जया ही जय भारत